Hi friends, welcome back to my channel Everyday New. दोस्तों, जैसा कि दो दिन पहले ही RRB FEE REFUND को लेकर के एक अपडेट आई थी, अभी दोस्तों देखिए बड़ी खबर है, यहाँ पे लाखों छात्रों के FEE REFUND यहाँ पे अटक चुके हैं और ये रेलवे की गलती के कारण दोस्तों ऐसा हुआ है। काफी सारे छात्र जब अपना बैंक मॉडिफाई कर रहे हैं तो इनवैलिड रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर या पासवर्ड ऐसे करके लिख रहा है, जबकि कैंडिडेट के कहने हैं कि मेरे डिटेल्स सब कुछ सही है, फिर भी इस तरह से दिखा रहा है। तो छात्र को करना क्या चाहिए, कैसे इनके पैसे वापस मिलेंगे, तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। जल्दी से सभी को एक काम कर लेना चाहिए ताकि तुरंत आपके पैसे यहाँ पे अकाउंट में वापस हो जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आपको मॉक टेस्ट के लिए टेस्ट बुक पास प्रो बाई करनी है तो देखिए अभी आपके लिए सबसे अच्छा ऑफर मिलने वाला है फ्रेंड्स। 14 और 15 नवंबर के बीच में बड़ा डिस्काउंट यहाँ पे मिल रहा है, भारी सेल है, जिसमें यहाँ पे देख सकते हो कि सबसे कम प्राइस में यहाँ बिगेस्ट प्राइस ड्रॉप है, जिसमें कम प्राइस में आप लोग बाई कर सकते हो और लिंक 14 नवंबर से यहाँ पे लाइव हो जाएगा। तो जैसे ही प्राइस रिवील होते हैं इसके बाद आप लोग सबसे लोएस्ट प्राइस में यहाँ पे टेस्ट बुक पास प्रो बाई कर सकते हो और साल भर के लिए मॉक टेस्ट लगा सकते हो। और बाई करते समय कूपन कोड में टाइप करोगे एन ई डब्ल्यू न्यू तो और एक्स्ट्रा आपको ट्वेल्व परसेंट ऑफ मिल जाएंगे। इसके बाद जितने गवर्नमेंट एग्जाम है, रेलवे के सारे के सारे एग्जाम के mock test, previous year paper, sample paper, remock test सब कुछ लगा सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। प्राइस रिवील होने के बाद आप लोग चाहो तो इसको बाई कर सकते हो। दोस्तों, जैसा कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से एक ऑर्डर आया था कुछ दिन पहले ही, जहां आरआरसी ग्रुप डी भर्ती 2019 वाले में जिन्हें जिन्होंने भी फॉर्म अप्लाई किया था और जिनके पैसे वापस अभी तक नहीं मिले हैं, जैसे कि चार सौ रुपये रेलवे को वापस करना है और ढाई सौ रुपये वापस करना है। जिनको पाँच सौ रुपये लगे हैं फॉर्म फी के तौर पर उनके चार सौ वापस आ जाएंगे, दस रुपया कट किया जाएगा प्रोसेसिंग चार्ज और तीन सौ नब्बे रुपये आ जाएंगे उनके खाते में, और ढाई सौ जिनको देना है उनको दो सौ चालीस रुपये उनके खाते में आएंगे। लाखों छात्र हैं जिनके FEE REFUND नहीं मिल पाए हैं, चार चार बार मौका दिया गया था, लेकिन फिर से एक अंतिम मौका रेलवे ने दिया है कि ऐसे छात्र अपना बैंक डिटेल सुधार सकते हैं। अपना बैंक डिटेल बताइए सही सही, ग्यारह नवंबर से लेकर के बीस नवंबर के बीच में अपना बैंक डिटेल दे दीजिए हमें, ताकि हम लोग पैसे आपको वापस कर दें उस अकाउंट में। ठीक है दोस्तों, और ये सारी चीज़ें बताई गई थी कि बिल्कुल आपको अकाउंट नंबर सही डालना है और आईएफएससी कोड सही आपको डालनी है। एक बैंक अकाउंट में एक ही कैंडिडेट के हैं जो कि पैसे यहाँ पे वापस आएंगे। तो ये सारी चीजें थी। अब इसके रिगार्डिंग लिंक है जो कि एक्टिवेट हो गया था दोस्तों, और उस पर भी मैंने वीडियो बनाई थी। लेकिन जब छात्र अपना डिटेल डाल रहे हैं उसमें रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर, तो सभी का गलत दिखा दे रहा है, यानी कि पैसे भी नए छात्र को मिले हैं और तब भी उनका गलत दिखा दे रहा है। और ये दोस्तों आरआरबी की गड़बड़ी है, आरआरबी की तरफ से प्रॉब्लम हो रही है। तो देखिए यहाँ पे मैंने भोपाल जोन की वेबसाइट ओपन कर रखी है और यहाँ पे देखते हो तो नोटिस जो आई थी इसमें ये नोटिस दिया गया है फाइनल चांस बैंक मॉडिफिकेशन का पैसे मंगाने हैं जिसमें, और यहाँ पे ये लिंक दिया गया था। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहां से भी जाके आप लोग इस लिंक पे आ सकते हो। ठीक है, यहाँ पे देखिए इस तरह से ओपन हो रहा है, जिसमें डिटेल मांगा जा रहा है कि रजिस्ट्रेशन नंबर बताइए, डेट ऑफ बर्थ बताइए, और यहाँ पे जो सिक्योरिटी कोड है इसको डाल करके लॉगिन कीजिए। जैसे ही कैंडिडेट अपना सही सही डिटेल डाल रहे हैं तो बता रहा है इनवैलिड इनवैलिड रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर रोल नंबर और पासवर्ड ऐसे करके लिख रहा है, जबकि पासवर्ड की तो यहाँ पे जरूरत भी नहीं है और सही सही रोल नंबर है छात्र के रजिस्ट्रेशन नंबर, तभी यहाँ पे गलत दिखा दे रहा है। ऐसे कई सारे छात्र के साथ इस तरह से हो रहा है, लॉगिन ही नहीं हो रहा है, तो आखिर पैसे वापस आएंगे कैसे, बैंक मॉडिफाई छात्र करेंगे कैसे? तो ये पूरी तरह से दोस्तों रेलवे की गलती है। पहले भी चार बार मौके दिए हैं, उसमें काफ़ी सारी यही सारी चीज़ें ग्लिचेज और ये सब प्रॉब्लम आ रही थी, जिसकी वजह से अभी तक छात्र के पैसे वापस नहीं मिले हैं। तो आखिर इसका सॉल्यूशन क्या है, क्या करें ताकि यहाँ पे ये सोल्व हो जाए और हम डिटेल डाल सके बैंक का जिसमें पैसे वापस आ जाए। तो देखिए यहाँ पे हेल्प डेस्क का जो है इन्होंने अब इसको अपडेट कर दिया है, फर्स्ट डे अपडेटेड नहीं था। इस पे हेल्प डेस्क पे आपको क्लिक करना होगा। सारे के सारे छात्र जिनको भी इनवैलिड बता रहा है, एक बार अपने तरफ से भी कंफर्मेशन कर लीजिएगा कि आपको पैसे रिफंड मिले हैं या फिर नहीं मिले हैं, ठीक है। अगर 390 या फिर 240 के आसपास मिला होगा दो, दो, दो हज़ार तेईस में, ठीक है फ्रेंड्स, तो समझिए कि रेलवे ने आपको रिफंड कर दिया। अगर नहीं मिला होगा तो आप लोग यहाँ पे बैंक मॉडिफाई करके अपने पैसे इसमें वापस ले सकते हो। और लाखों छात्र के नहीं मिले हैं, रेलवे खुद ही एक्सेप्ट कर रही है। तो देखिए यहाँ पे हेल्प डेस्क में आपको बताना होगा रेलवे को कि क्या दिक्कत यहाँ पे हो रही है, इसका सोल्यूशन ये लोग करेंगे। तो सबसे पहले तो हेल्प डेस्क का ओपन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जा रहा है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल दीजिए, ईमेल आईडी डाल दीजिए। ध्यान रहे फॉर्म भरते समय, फॉर्म भरते समय जो यहाँ पे ईमेल आप लोग डाले थे सेम टू सेम वही ईमेल आपको डालना है, ताकि ये लोग वेरीफाई कर सके डेटाबेस से। क्वेरी प्रॉब्लम, आपको प्रॉब्लम बतानी है कि किस तरह की प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है बैंक मॉडिफाई करते समय, ये मैं बताऊंगा कि लिखना आपको क्या है। इसके बाद सिक्योरिटी कोड यहाँ पे आता है, इसको डाल करके और इसको आपको सबमिट कर देना होता है। अब क्वेरी प्रॉब्लम में लगभग सभी का एक ही तरह का प्रॉब्लम आ रहा है कि सर मैं जैसे ही लॉगिन कर रहा हूँ तो invalid registration number, roll number या फिर पासवर्ड करके बता रहा है और लॉगिन ही नहीं हो रहा है, जबकि मेरे पैसे भी वापस नहीं मिल पाए हैं। तो ये प्रॉब्लम के लिए आपको क्या लिखना है, यहाँ पे इंग्लिश में दोस्तों लिखना होगा। तो सैंपल के तौर पे देख लीजिए, आप सारे छात्र जिनको जिनको इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है वो यहाँ पे इस फॉर्मेट को लिख सकते हो। जैसे सर my name is, अपना नाम यहाँ पे डाल दीजिएगा, full name, my registration number या रोल नंबर जो आपको याद है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा कि माई रजिस्ट्रेशन नंबर is इतना या फिर रोल नंबर is इतना। फिर my date of birth is, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है, जैसे पाँच चार उन्नीस सौ संतानवे ऐसे करके अपना यहाँ पे लिख देना है, या फिर पाँच अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे, जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। इसके बाद I have not got refund in group D 2019, यानी ग्रुप डी 2019 के भर्ती था उसमें मुझे रिफंड नहीं मिला है रेलवे की तरफ से। When I am updating my bank details, जब मैं बैंक डिटेल अपडेट कर रहा हूँ, it showing me invalid registration number password, ये मुझे बता रहा है कि इनवैलिड रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर पासवर्ड है। माई डिटेल्स आर करेक्ट, मेरे डिटेल्स बिल्कुल सही है। So please solve this problem soon and initiate my fee refund, इसलिए इस प्रॉब्लम को जल्दी से जल्दी सोल्व कर दीजिए और मेरे पैसे यहाँ पे रिफंड कर दीजिए। तो ये फॉर्मेट को आपको अपनाना है। और सारे छात्र जिनको प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पे अभी invalid, invalid, uh, registration number password ऐसे बता रहा है, वो इस चीज़ को लिख करके अपना उसको सबमिट कर दीजिए।
तो ये जो क्वेरी और प्रॉब्लम वाली ऑप्शन है इसमें आपको लिखना है जो मैंने अभी फॉर्मेट बताया उस चीज़ को, और लास्ट में आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा छात्र का इस तरह से क्वेरी जाएगा रेलवे के पास, तो वो लोग दोस्तों मजबूर होंगे इस बात को लेकर के और उनको लगेगा कि हाँ ये प्रॉब्लम है और उनके तरफ से कुछ गलती है जिसके कारण यहाँ पे इनवैलिड बता रहा है। इसलिए इसमें सॉल्यूशन करेंगे जल्द से जल्द कुछ ना कुछ, और ताकि फिर से आप लोग सही डिटेल डाल सको या फिर उनके तरफ से कुछ गड़बड़ी होगा तो उसका सॉल्यूशन करेंगे और आपके पैसे यहाँ पे रिफंड आ जाएंगे। तो बस यही एक प्रोसेस है हेल्प डेस्क के माध्यम से आप लोग अपना सही डिटेल डाल के रेलवे को बता सकते हो, जिससे कि तुरंत ही सॉल्यूशन वो लोग करें और आपके पैसे वापस आ जाए। तो सारे के सारे छात्र एक बार ये कर लीजिए। अगर जिनका यहाँ पे बैंक मॉडिफाई हो जा रहा है तो उनको तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। किन्हीं का बैंक मॉडिफाई हुआ भी है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हाँ सर मेरा बैंक मॉडिफाई हो गया, मैंने ट्राई किया था मेरा हो गया। और जिनका नहीं हुआ है वो भी बताइए, और इस तरह से इस इसको फॉलो कीजिए, आपके भी पैसे वापस आ जाएंगे। इनके पास ज़्यादा क्वेरी जाएंगी, ये लोग तुरंत ही सॉल्यूशन इसका कर देंगे। तो यही अभी एक ऑप्शन है आपके पास। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग यहाँ पे इस प्रोसेस पे हेल्प डेस्क वाला जो ऑप्शन आता है इस पे आ सकते हो। ध्यान रहे फ्रेंड्स, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ग्रुप डी के जो कैंडिडेट हैं उन्हीं के पैसे अभी वापस आ रहे हैं। Refund of examination fee against C A number RRC एक पब्लिक दो हज़ार उन्नीस लेवल वन पोस्ट, ठीक है। तो जो एएलपी के छात्र हों 2018 वाले, जो टेक्नीशियन के छात्र हों, जो जेई के छात्र हों, वो अभी आरपीएफ वाले हों, वो इसमें कुछ नहीं करेंगे। सिर्फ आरआरसी ग्रुप डी वाले कैंडिडेट हैं, इन्हीं के पैसे रिफंड कर रहे हैं, क्योंकि इन्हीं में लाखों छात्र ऐसे हैं जिनके FEE REFUND नहीं हो पाए हैं। छात्र को पता ही नहीं होता है इतने सालों के बाद कि उनके FEE REFUND भी वापस आने हैं। कई सारे छात्र को लगता है कि चलो यहाँ पे मैं फेल कर गया एग्जाम तो पैसे वापस नहीं मिलेंगे। ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, सभी छात्र के पैसे यहाँ पे वापस करना है, सभी छात्र के पैसे वापस करना है जिन्होंने सीबीटी का एग्जाम दिया था। जो एग्जाम देने गए थे उन सबके पैसे वापस आ जाएंगे, जो एग्जाम देने नहीं गए थे उनके पैसे वापस नहीं आएंगे। तो ये रही अपडेट। बाकी और कोई क्वेरी आ रही है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा हर जगह पे, हर ग्रुप पे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।